तो हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का RVeduTube class में। तो आज मैं इस वीडियो में डिस्कस करूंगा कि empirical formula of mode किसे कहते हैं। ठीक है, empirical formula of mode किसे कहते हैं, हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो मैं पहले आपको बता दूं फार्मूला क्या होता है। देखो, mode is equal to three into median minus two into mean. Formula क्या होता है? Three mode is equal to three into median minus two into mean. तो यहाँ पर ये फार्मूला लगता क्यों है, कब लगाते हैं हम ये फार्मूला? देखिए, अगर मान लीजिए हमारे पास कुछ डाटा की सीरीज है या कुछ डाटा है या फिर कोई क्वेश्चन है, उसमें एटलीस्ट या तो फिर दो चीज़ें या फिर तीन चीज़ें निकालने को बोला है। ठीक है, जैसे मान लीजिए कोई क्वेश्चन दिया, उसमें बोला कि find mean mode and median, तीनों फाइंड करना है। तो सपोज करो आपको मीडियन फाइंड करना सबसे टफ लगता है, तो आप यहाँ से क्या करोगे कि मीन और मोड को फाइंड कर लोगे और इस फार्मूले में रख दो तो रख दोगे तो आपको क्या मिल जाएगा, मीडियन मिल जाएगा। अगर आप मीन और मोड को फाइंड करके इस फार्मूले में रख दोगे तो आपको तीस दूस, जो तीसरी वैल्यू है वो मिल जाएगी। अगर मान लीजिए आपको कोई क्वेश्चन दिया है और उसमें मीन दिया है और मोड दिया है और मीडियन फाइंड करना आपको सबसे टफ लगता है, तो आप क्या करोगे, उस फार्मूले से मीन को और मोड को इस फार्मूले में रख दोगे और आपको मीडियन फाइंड हो जाएगा। ठीक है, क्या फाइंड हो जाएगा? मीडियन आपको फाइंड हो जाएगा। इसके लिए आपको मीडियन अलग से फाइंड करना नहीं पड़ेगा। ठीक है, तो मतलब क्या था कि जहां आप तीन बार लंबा लंबा सॉल्व करके मेहनत करते हैं, वहां आप दो ही बार करेंगे और छोटे से फार्मूले से आपका सोल्यूशन हो जाएगा। तो इसका जनरली इस्तेमाल यह है कि जब हमें यहाँ पर देखो, एक तो दिया है मोड और एक मीडियन और एक मीन, तो इन तीनों में से दो चीज़ जो पता होगी तो उसका तीसरा चीज़ हम लोग फाइंड कर लेंगे। यानी कि एक क्वांटिटी को फाइंड करने के लिए दो क्वांटिटी की वैल्यू दी होगी, तब हम इसको इस्तेमाल करेंगे। ठीक है, तो I hope ये आप समझ गए होंगे। ठीक है, अगली बार हम इससे रिलेटेड क्वेश्चन को यहाँ पे डिस्कस करेंगे। इस वीडियो में मैं सिर्फ आपको फार्मूला बता रहा हूँ कि empirical formula of mode का फार्मूला क्या होता है। ठीक है, तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।